नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, भगवान शिव शंकर से जुड़े हुए किसी भी पावन दिन पर हमें कुछ गलतियाँ बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। साथ ही आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि अपने घर ऐसी वह कौन सी एक चीज है जिसे आप अगर ले आए तो आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। आपकी जैसी भी मनोकामना हो तुरंत पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, भगवान शिव शंकर से जुड़े हुए किसी भी पावन दिन को अगर आप और भी शुभ बनाना चाहते हैं, अपने लिए कारगर बनाना चाहते हैं, आप एक कामयाब जीवन जीना चाहते हैं, तो आप सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके मंदिर में अवश्य जाएँ। मंदिर में जाते वक्त शुभ काल का आप ध्यान रखें। भगवान शिव शंकर की पूजा करते समय केवल जब शुभ काल हो, पूजा का समय हो, तभी आप ये पूजा अर्चना करें। साथ ही शिव शंकर को जल चढ़ाते समय ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते रहें। दोस्तों, बहुत से श्रद्धालु ऐसे भी होते हैं जो कि अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करवाने के लिए भोलेनाथ शिव शंकर के लिए व्रत पूजा आदि भी करते हैं। तो यदि अगर आपने व्रत किया है तो आप भूलकर भी भोजन को स्पर्श भी ना करें, केवल आप फल आदि खाकर ही अपने व्रत को पूर्ण करें। व्रत करने वाले व्यक्तियों को सारा दिन फल आदि खाकर ही अगले दिन व्रत को खोलना चाहिए। यदि आपके लिए संभव ना हो तो आप एक समय व्रत करके शाम के समय आप अपने व्रत को खोल सकते हैं। दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार सच्चे दिल से इन नियमों का पालन करने वाला व्यक्ति भगवान शिव शंकर को अत्यंत प्रिय होता है, इसीलिए उसकी मनोकामनाएँ भी शीघ्र पूर्ण हो जाती है। दोस्तों, शिवरात्रि हो या फिर कोई भी पावन समय हो, भगवान शिव शंकर से जुड़े हुए दिन अगर आप व्रत या पूजा आदि कर रहे हैं तो उस दिन आपको मांस मदिरा आदि ऐसी चीजों को बिल्कुल भी स्पर्श नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ऐसा करने से आपके साथ कुछ भी घटित हो सकता है। यदि आप पूजा करने वाले हैं तो इस दिन आप बिल्कुल भी देर तक ना सोएँ। इससे आपका दुर्भाग्य आपका साथ कभी भी नहीं छोड़ेगा, यानी कि दुर्भाग्य सदैव आपके साथ ही रहेगा। दोस्तों, अगर आप भोलेनाथ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप इस दिन कभी भी काले रंग के कपड़े या नीले रंग के कपड़े ना पहने, केवल लाल व भगवा रंग के ही कपड़े को धारण करें। इसी के साथ ही पति पत्नी इस दिन शारीरिक संबंध बिल्कुल भी ना बनाएँ, वरना आपको शिवजी के क्रोध का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर आप शिव शंकर को प्रसन्न करना चाहते हैं तो शिव जी के किसी भी खास दिन पर आपको दान पुण्य जितना हो सके उतना अवश्य करना चाहिए। वहीं दोस्तों, कुछ ऐसी खास चीजें भी हैं जिन्हें खास तौर पर भगवान शिव शंकर को चढ़ाने से भगवान शिव शंकर होते हैं अति प्रसन्न। दोस्तों, गंगाजल एक ऐसी वस्तु है जो कि स्वयं भगवान विष्णु के चरणों से निकली और शिव शंकर के जटाओं से होते हुए धरती को पावन कर दिया। इसीलिए गंगा नदी अपने आप में ही बेहद पावन है। इसीलिए भगवान शिव शंकर को गंगा जल का से स्नान करवाना, गंगा जल अर्पित करना बेहद ही मानसिक और शारीरिक सुख देने वाला एक पदार्थ माना गया है। माना जाता है कि गंगा जल यदि भगवान शिव शंकर की शिवलिंग पर अर्पित किया जाए, भगवान शिव शंकर का अभिषेक किया जाए, तो व्यक्ति की हर प्रकार की मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, गन्ने का रस जीवन में मिठास देने वाला एक रस है। शास्त्रों में इसे बेहद पवित्र माना गया है। प्रेम के देवता काम देवता का धनुष भी गन्ने से ही बना है। ऐसी मान्यता है कि गन्ने के रस से शिवलिंग का अभिषेक करने से घर में धन धान्य सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इसीलिए दोस्तों, आप भगवान शिव शंकर के किसी भी पावन त्योहार जैसे शिवरात्रि या और कोई त्योहार पर अगर आप ये उपाय करना चाहते हैं तो उससे पहले ही, एक दिन पहले ही अपने घर गन्ने अवश्य ले आए। इसके अलावा दोस्तों, तीन बेलपत्र जुड़े हुए पत्ते, यानी कि दोस्तों तीन पत्तों वाला बेलपत्र आपको शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाना चाहिए। तीन पत्ते वाले बेलपत्र ब्रह्मा, विष्णु, महेश त्रिदेवों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऐसा माना जाता है कि शिवलिंग पर तीन पत्तों वाला बेलपत्र चढ़ाने से शिवलोक की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जिस प्रकार से धतूरे का फल भगवान शिव शंकर को प्रिय है, उसी प्रकार से धतूरे का फूल भी भगवान शिव शंकर को अत्यंत प्रिय है। क्योंकि दोस्तों, ये दिखने में सफेद होता है और अपने औषधीय गुण के कारण यह गुणकारी होता है, इसीलिए भगवान शिव शंकर को धतूरे का फूल अवश्य चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, अगर आप कोई अपनी विशेष मनोकामना पूर्ण करवाना चाहते हैं तो आप पहले ही चांदी के नाग नागिन ले आए और अपने अशुभ ग्रहों के प्रभावों से मुक्ति प्राप्त करने के लिए और अपने सभी प्रकार के जीवन की समस्याओं से मुक्ति के लिए, साथ ही साथ अपने हर एक धन से जुड़ी हुई या वैवाहिक सुख से जुड़ी हुई, संतान आदि से जुड़ी हुई या समाज में किसी भी प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करवाने के लिए आप शिवलिंग पर नाग नागिन का जोड़ा अवश्य चढ़ाएं। दोस्तों, इससे ना सिर्फ आपकी मनोकामनाएं पूरी होती हैं, बल्कि इससे आपका काल सर्प दोष व नाग सर्प दोष आपका दूर हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंग बली, जय माता दी, हर हर महादेव।